पिछले वीडियो में मैंने आपको एक प्रश्न बताया था जो आपको खुद से पूछना था। अगर आपने खुद से पूछा होगा तो आपको कुछ न कुछ जवाब भी मिला ही होगा। देखो भाई, ब्रह्मचर्य तुम भी कर सकते हो और तुम्हारे दोस्त भी कर सकते हैं। मेरे भी दो दोस्त पिछले एक साल से ब्रह्मचर्य कर रहे हैं। हमारी बात ही फायदों पर होती है। उनकी चेहरे की चमक देखकर ही मुझमें भी उत्साह जागा था कि एक ही जिंदगी तो मिली है। इतना समय हस्तमैथुन करके खुद को खत्म करके देख लिया, अब तो ब्रह्मचर्य करके अंदर की आग देखना चाहता हूँ। भीड़ में भी अपनी चमक अलग दिखनी चाहिए। अब दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा सवाल हम सभी के सामने आता है कि कैसे करूं मैं ब्रह्मचर्य। ये सवाल मैं आपसे नहीं पूछ रहा हूँ, ये सवाल भी आपको खुद से ही पूछना है, क्योंकि देखो भाई, हम सबकी लाइफस्टाइल अलग अलग हैं, फील्ड अलग अलग हैं, तो सवालों के जवाब भी अलग अलग होंगे। एक बात कॉमन है और वो है हम सभी ब्रह्मचर्य करना चाहते हैं। मैंने बताया था आपको कि मुझे चेहरे की चमक पसंद आई और मुझे अच्छा दिखना बचपन से पसंद है, तो मैंने उसके लिए ब्रह्मचर्य शुरू कर लिया था। ये मेरे दिल की सच्चाई है। सुंदर दिखने का लालच ही मुझे ब्रह्मचर्य के मार्ग पर ले आया और अब जब 350 दिन से ज्यादा दिनों का ब्रह्मचर्य पालन हो चुका है तो उसका रिजल्ट भी सामने है। अभी कुछ दिनों पहले ही एक दोस्त का कजिन आया हुआ था तो मुझे देखते ही वो बोल बड़ा, भाई का गजब सेक्सी लुक आ रहा है। जब आप किसी मार्ग पर आगे बढ़ते हो न तो सिर्फ एक फायदा देखकर बढ़ते हो, पर आपको 10 नए फायदे साथ में मिलते हैं। बस रास्ता सही होना चाहिए। मेरी चेहरे की जो लाइन पिछले दो सालों से बिगड़ चुकी थी, जिसकी वजह से अच्छा चेहरा भी भद्दा नजर आने लगा था, पर मेरे सामने ऑटोमेटिक जो लाइन के वीडियो आ गए और मैंने उसके लिए एक्सरसाइज शुरू कर दी और एक महीने में ही शानदार रिजल्ट मेरे सामने है। दूसरा सवाल है कैसे करूं मैं ब्रह्मचर्य। इसका जवाब आपको पहले सवाल क्यों करूं मैं ब्रह्मचर्य से ही मिलेगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो को रोक पर पहले उस वीडियो को देख लीजिए, मैं आई बटन पर उसको लगा रहा हूँ। जब आपके सामने क्यों करूं मैं ब्रह्मचर्य का जवाब होगा तो ऑटोमेटिक कैसे करूं मैं ब्रह्मचर्य का जवाब आपको मिल जाएगा। ये टॉपिक आपको सोचना सिखा रहा है। आपके जवाब अलग होंगे, इसलिए आपके तरीके भी अलग होंगे। हो सकता है कोई अपनी काम वासना को सिर्फ इसलिए रोकना चाहता हो ताकि वो शादी के बाद अच्छी।
सेक्स लाइफ चाहता हो, पर इसी बहाने से अभी का तो जीवन सुधर जाएगा। और अगर लाइफ पार्टनर समझदार मिल गई तो बाद की लाइफ में भी संयम धारण करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। भाई देखो, मेरे दोस्त की अभी एक साल पहले ही शादी हुई है और उसने उसका एक्सपीरियंस बताया है कि औरत को वो आदमी पसंद नहीं आता जो रोज तैयार रहता है, और आदमी रोज रोज ही उस पर चढ़ने लग जाए तो वो भी बोर हो जाती हैं और पार्टिसिपेट करना बंद कर देती हैं। अब इतना संयम तो तुम्हें लाना ही होगा कि रोज रोज ढीले न पड़ो। ब्रह्मचर्य कैसे करना है इसकी बेसिक जानकारी मैं आपको अपने अनुभव के आधार पर दूंगा, बाकी आपको संयम रखना है। भाई ये जो हवस है न, ये रात को ज्यादा ताकतवर हो जाती हैं। रात में तुम इस पर लगाम नहीं लगा सकते। शुरुआत में रात का समय तुम्हें बोलेगा कि आजा बहुत अकेलापन है, चल वॉशरूम में सुंदर सुंदर लड़कियां इंस्टा पर इंतजार कर रही हैं। भाई ये रात का टाइम ऐसा है कि नेट खत्म हो जाए न तो बंदा फोटो देख कर भी हिला लेता है, और फोटो भी न हो तो इमेजिनेशन कब काम आएगी। पर तुम्हें सबसे पहले इसी रात के समय की शक्ति खत्म करनी है। रात के समय जल्दी सोना है और भगवान का पंद्रह मिनट नाम जप करके प्रार्थना करके सोना है कि देखो भगवान, मैं पापी इंसान हूँ, काम वासना बहुत है, मेरा तो नियंत्रण नहीं है, पर आप मेरे अंदर भी उपस्थित हो तो आप भी मुझे ब्रह्मचर्य पालन की भावना को प्रबल करो और आप ही काम वासना को खत्म करो। अरे एक प्रार्थना इंसान का जीवन बदल सकती है, पर इंसान वो ही तो नहीं करता। ये तो कमजोरों के काम की चीज है, हम तो खुद करेंगे ब्रह्मचर्य और बार बार गिरता रहता है। अरे करो रोज प्रार्थना, फिर देखो चमत्कारिक परिवर्तन। इसके साथ ही अगले दिन का स्केड्यूल बनाओ। ब्रह्मचारी अपने मन को आदेश देता है और साधारण इंसान मन के आदेश को मानता है, बस यही तो अंतर है। मन किया कचौड़ी खा ली, मन किया हिला लिया, मन तो अंत की तरफ ले जाएगा तुम्हें, पर तुम्हें शुरुआत करनी है, ब्रह्मचर्य के मार्ग पर आगे बढ़ना है। इसलिए ठान लो कि या तो अब मन रहेगा या फिर मैं मन को रात में बताओ कि अगले दिन क्या क्या करना है। इससे मन लगाम लगे घोड़े की तरह रहेगा, तुम बोलोगे उधर ही जाएगा। इसे ही अनुशासन कहते हैं। रोज अभ्यास करते करते मन पूरी तरह अनुशासन में आ जाएगा। nightfall हो गया, अब तो हिला ही लेता हूँ। अरे भाई nightfall में वीर्य का वो भाग नहीं निकलता जिसे शुक्राणु कहते हैं। nightfall में अधिकतर सहयोगी तरल द्रव्य ही निकलता है जो शुक्राणु को महिला के गर्भाशय तक ले जाता है। इसलिए तो सुबह उठने के बाद भी कमजोरी अनुभव नहीं होती, बल्कि उत्साह बना रहता है कि ऊर्जावान हैं, चलो नष्ट कर लेते हैं। इधर उधर की बातों में आकर मत भटको, अनुशासन में रहो। nightfall हो भी जाए तो सुबह उठकर सबसे पहला काम नहाने का करो और उसके बाद ईश्वर को दीपक।
लगाकर बोलो कि आपसे बोला था न काम वासना को खत्म कर दो, अब आगे से ध्यान रखना। ऐसे ही तो भावना प्रबल होगी, ईश्वर भी उसका साथ देता है, जो खुद का साथ देता है। ये रात का समय और सुबह का समय संभाल लो, क्योंकि दिन भर सबकॉन्शियस माइंड में वही चलता है, जो रात और सुबह तुम सोच लेते हो, बाकी लहसुन और प्याज बहुत कामुक चीज हैं। बताया था पिछले वीडियो में कुछ दिन पहले सर्दी की वजह से औषधि रूप में लहसुन खा लिया था तो दो तीन दिन तक उस्ताद चुनाव के लिए खड़े रहे, वो तो पूजा पाठ का नियम है तो उस समय ध्यान योग के सामने मन को शांत होना ही पड़ता है तो संभल गया। साथ ही सिगरेट शुक्राणुओं की संख्या को कम कर देती हैं, चाय काफी लेते हो तो मात्रा कम कर दो। लड़कियों को ताड़ना, उनकी ओर झांकना, ये आदतों को बदलने की कोशिश करो, एक दिन में चेंज नहीं होगी पर कोशिश करते रहोगे तो हो जाएगी। अरे लड़की भी उन्हीं की इज्जत करती हैं जो संयम में रहे, अपनी शक्ति सामर्थ्य कार्य क्षेत्र में दिखाओ, राजा बनो, फिर कौन रानी नहीं बनना चाहती बताओ मुझे आकर। कल तुम यूपीएससी पास कर लेते हो तो बड़े बड़े घर के लोग रिश्ता लेकर आएंगे, पर तुम शक्ति का आनंद ही कहाँ जान पा रहे। पर तुम बने हो शक्ति अर्जित करने के लिए। ब्रह्मचर्य कैसे करना है ये उस पर बस बेसिक वीडियो था, बाकी आप आपकी परेशानी को कमेंट में लिख सकते हो। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मेरे भाई बहनों के लिए बेस्ट रिजल्ट दे पाऊं। ब्रह्मचर्य रहो, शक्तिशाली रहो। हर हर महादेव।